नरेंद्र मोदी एक ऐसा नाम जो भारत और दुनिया भर में गूंचता है। लेकिन राजनीती और भाशनों के परे एक ऐसा व्यक्ति है जिसके जीवन में कई अनकही कहानिया और रहस्य छुपे हैं। आज हम आपको नरेंद्र मोदी के बारे में दस ऐसे तथ्य बताएंगे जो आपको हैरान कर देंगे। तथ्य एक क्या आप जानते हैं कि नरेंद्र मोदी कभी एक सन्यासी बनने की ख्वाहिश रखते थे। जी हाँ, राजनीती में आने से पहले मोदी ने हिमाले में कई साल बिताएं ध्यान और आत्मज्यान की खोज में। को एक टेक प्रेमी नेता के रूप में जानते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वे हमेशा से इतने जुड़े हुए नहीं थे। मोदी कभी रेलवे स्टेशनों पर चाय बेचते थे। हाँ, गुजरात में एक छोटे लड़के के रूप में उन्होंने कड़ी मेहंत और द्रिर्टा का महत्व बहुत पहले ही सीख लिया था। उनकी सफलता केवल राजनीतिक नहीं थी, यह एक प्रेनादायक संधर्श की कहानी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वे गुजराती भी बोलते हैं और कई अन्यक्षेत्रिय भाशाओं में भी बातचीत कर सकते हैं। आज वे अमेरिका के राश्ट्रपती के साथ हाथ मिलाने वाले एक प्रभावशाली वैश्विक नेता बन चुके हैं। हैरान कर देने वाला है ना लेकिन अभी और भी बहुत कुछ बाकी है। तथ्य 6. नरेंद्र मोदी दिल से एक योगी है। चाहे वे दुनिया के किसी भी कोने में हों, उनका दिन योग और ध्यान से शुरू होता है। यह प्रैक्टिस उन्हें इस व्यस्त राजनीतिक जीवन में भी संतुलित बनाये रखती है। वास्तव में मोदी ही थे जिन्होंने अंतरराश्ट्रिय योग दिवस को वैश्विक स्तर पर मनाने की पहल की। तथ्य 7. स्वच्छता के प्रती उनका प्रेन केवल राजनीतिक नहीं है। मोदी व्यक्तिगत रूप से स्वच्छता और व्यवस्था के प्रती जुनूनी है। उन्होंने खुद के रहने के स्थान को हमेशा साफ सुथरा रखने की आदत बनाई है। यही जुनून उनके स्वच्छ भारत अभियान को शुरू करने की प्रेना बना, जिसने पूरे भारत को साफ करने का लक्ष रखा। तथ्य 8. क्या आप जानते हैं कि मोदी शायद ही कभी छुट्टी लेते हैं। जी हाँ, अपने व्यस्त कार्यक्रम के बावजूद, नरेंद्र मोदी को अपने कठोर परिश्रम के लिए जाना जाता है। चाहे वह लंबी अंतरराष्ट्रिय यात्राएं हो या लगातार बैठकों की श्रिंखला, मोदी को अकसर दिन में 16-18 घंटे काम करते हुए देखा जाता है। तथ्य 9. नरेंद्र मोदी का बचपन का सपना राजनीती नहीं, बलकि सेना में जाने का था। एक छोटे लड़के के रूप में मोदी भारतिय सेना में शामिल होना चाहते थे और यहां तक की एक सैने स्कूल में भरती होने के लिए घर से भागने की भी योजना बना रहे थे। हालांकि वे कभी सैनिक नहीं बने, लेकिन उनकी रणनीतिक सोच और अनुशासन उनके नेत्रित्व में जहलतता है। तथ्य 10. नरेंद्र मोदी एक प्रतिष्ठित लेखक भी हैं। अपनी राजनीतिक यात्रा के अलावा, मोदी ने कई किताबे लिखी हैं, जिन में से एक जलवायू परिवर्तन पर और दूसरी अपनी मा के बारे में हैं। उनकी लेखनी उनके चिंतनशील और दार्शनिक पक्ष को दर्शाती है, जिसे कम लोग जानते हैं। हिमाले में आध्यात्मिक यात्राओं से लेकर भारत का भविश्य गढ़ने तक नरेंद्र मोदी का जीवन आश्चरियों से भरा हुआ है।